आनंद विक्रम संवत का उल्लेख किस साहित्य में मिलता है? बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। आनंद विक्रम संवत का जो उल्लेख मिलता है वो आपका पृथ्वीराज रासो में मिलता है। किसमें मिलता है? पृथ्वीराज रासो में। चंद्रबरदाई द्वारा लिखी गई पुस्तक है जिसमें पृथ्वीराज तृतीय वीरता का अद्भुत वर्णन है। ये रासो साहित्य की पुस्तक है और इसमें आनंद विक्रम संवत का उल्लेख मिलता है। जैसे अन्य संवत आप जानते हैं, शक संवत है, विक्रम संवत है, वैसे ही आनंद विक्रम संवत कभी पूछ सकते हैं आपसे का उल्लेख किसमें मिलता है, तो पृथ्वीराज रासो में मिलता है। विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? बहुत प्रसिद्ध विश्वविद्यालय है विक्रमशिला विश्वविद्यालय। तो इसकी स्थापना पाल वंश के शासक धर्मपाल के द्वारा, किसके द्वारा की गई? धर्मपाल के द्वारा। विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना पाल वंश के शासक धर्मपाल के द्वारा की गई थी। नेटिव मैरिज एक्ट किस वर्ष पारित किया गया? तो नेटिव मैरिज एक्ट 1872 में, 1872 में पारित किया गया। कब पारित किया गया? 1872 में पारित किया गया। इससे अंतरजातीय इंट्राकास्ट मैरिजेस को मान्यता दी गई, अंतरजातीय विवाहों को मान्यता। साथ ही साथ गर्ल्स और बॉय, लड़के और लड़की की आयु घटाकर क्रमशः लड़की की आयु 14 वर्ष और लड़के की 18 वर्ष कर दी। कितनी कर दी गई लड़की की आयु? गर्ल्स की 14 ईयर्स और बॉयज़ के लिए 18 ईयर्स कर दी गई। तालचिर एवं सिंगरेनी कोला खान क्रमशः किन राज्यों में स्थित हैं? तालचिर एवं सिंगरेनी, तो तालचिर जो कोयला की खान है वो ओडिशा में है। कहाँ पर है? ओडिशा में है तालचिर। और सिंगरेनी आपका तेलंगाना में है। तालचिर जो महानदी घाटी उड़ीसा में, सिंगरेनी आपकी गोदावरी घाटी तेलंगाना में स्थित है। तजाकिस्तान एवं उज्बेकिस्तान की राजधानी क्रमशः क्या है पूछते हैं आपसे। तो तजाकिस्तान की जो राजधानी है वो दुशानबे है। क्या है? दुशानबे, दुशानबे। और उज्बेकिस्तान की राजधानी क्या है? ताशकंद है। उज्बेकिस्तान की राजधानी ताशकंद है। आपको कमेंट्स बॉक्स में बताना है कि यूक्रेन जो भी चर्चा में है, यूक्रेन की राजधानी क्या है। आप हमारा यूट्यूब चैनल Anupam Sir सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये जो ब्रह्मास्त्र सीरीज चल रही है, यूपी PCS, कोई यूपी PCS हो, उत्तराखंड हो, बिहार हो, झारखंड हो, राजस्थान हो, यूपी ट्रिपल सी, लेखपाल, उन सभी एग्जाम्स के लिए एक निचोड़ है। लगातार जुड़े रहिए। और ये छोटे छोटे क्वेश्चन से छोटे छोटे वीडियो आपके लिए वन लाइनर जो मैं फैक्ट तैयार कर रहा हूँ, ये जब भी आप फ्री देखें, चाहे वो तीन अप्रैल का उत्तराखंड हो या एक बारह जून का यूपी PCS या अन्य जो भी एग्जाम हो, आप देखेंगे कि कितने महत्वपूर्ण क्वेश्चन साबित होते हैं। इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Anupam Sir चैनल है, इसको आप सब्सक्राइब कर लें, शेयर करें और अधिक से अधिक लाइक जरूर करें। अगला है, पिग्मी एवं किर्गीज जनजाति क्रमशः कहाँ मिलती है? तो पिग्मी जो जनजाति है छोटे कद की जनजाति होती है, ये नाटे कद की होती है। पिग्मी बेसिकली ये अफ्रीका के कांगो बेसिन में कहाँ मिलती है? पिग्मी कांगो बेसिन में।
कांगो बेसिन में पाई जाती है और इसको इस जनजाति का, इस जनजाति को केला बहुत प्रिय होता है, बनाना। किर्गीज जनजाति आपकी जो किर्गीज ट्राइब्स है ये आपका सेंट्रल एशिया, मध्य एशिया में पाई जाती है। अब अगला क्वेश्चन है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन, इस संदर्भ में बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि हर बार एग्जाम्स में आता है, है सरल जरूर लेकिन हर बार एग्जाम से मिलता है और हर बार आप गलती करते हैं। प्रोजेक्ट टाइगर एवं प्रोजेक्ट हाथी या प्रोजेक्ट एलिफेंट क्रमशः कब चलाए गए? तो प्रोजेक्ट टाइगर आप जानते हैं फर्स्ट अप्रैल 1973 को चलाया गया था और प्रोजेक्ट हाथी 1992 को। प्रोजेक्ट टाइगर 1 अप्रैल 1973 को उत्तराखंड के जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क से प्रारंभ किया गया था। रट लीजिए, प्रोजेक्ट टाइगर फर्स्ट अप्रैल 1973 1973 को उत्तराखंड के जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क से, और प्रोजेक्ट एलिफेंट हाथी को बचाने के लिए, हाथी पुनर्वास के लिए झारखंड के सिंहभूमि से 1992, 1992 से प्रारंभ किया गया था। भारत द्वारा भूमि क्षरण तटस्थता प्राप्त करने का टारगेट रखा गया है। तो जो आपका लैंड डिग्रेशन होता है हमारा भूमि क्षरण, उसको प्राप्त करने का, उसको तटस्थता मतलब हमारी भूमि डिग्रेशन नहीं हो, लैंड क्षरण नहीं हो, उसको समाप्त करने का लक्ष्य किस वर्ष प्राप्त करने को रखा गया है? तो 2030 तक, 2030 तक। पालिश किए हुए चावल के उपयोग से कौन सा रोग हो जाता है? जो पालिश किए हुए चावल आते हैं उनको अगर आहार में उपयोग करते हैं, जो बेसिकली बड़ी मात्रा में हम लोग पहले खाते थे, तो पालिश किए हुए चावल के उपयोग से बेरी बेरी रोग हो जाता है। क्या हो जाता है? बेरी बेरी रोग हो जाता है। कौन सा रोग? Beri beri. Basically vitamin B one की कमी से बेरी बेरी रोग होता है, और विटामिन बी वन जो थायमिन होता है, साइंटिफिक नेम जिसका थायमिन, उसकी कमी से ये रोग होता है। और पालिश किए हुए चावलों में बेरी बेरी रोग होता है, क्योंकि पालिश किए हुए चावलों में से थायमिन या विटामिन बी वन की कमी हो जाती है, थायमिन उसमें नहीं रहता है। और ये pdf आपको निःशुल्क मिल जाएगी हमारे telegram group में, तो जो Anupam Sir जीएस ग्रुप हमारा telegram group है उसको ज्वाइन करना ना भूलें। अगला है, किस जीव का रक्त सफेद होता है? किस जीव का ब्लड जो होता है व्हाइट होता है? तो आप याद रखें, हर बार क्वेश्चन पूछते तो तिलचट्टा और कॉकरोच का जो ब्लड होता है व्हाइट होगा या कलरलेस होगा, रंग, रंगीन होगा अथवा सफेद होगा। किसका? तिलचट्टा और कॉकरोच का। किसने कहा था कि भारत एक अर्ध संघात्मक राज्य है? India is a quasi federal state, एक अर्ध संघात्मक राज्य है, क्वासी फेडरल स्टेट है। तो ये के सी वियर ने, किसने कहा था? के सी वियर ने। धन विधेयक मनी बिल को किस आर्टिकल में डिफाइन किया गया है? मनी बिल के लिए कौन सा अनुच्छेद है संविधान में? बार बार क्वेश्चन आता, बहुत सिंपल है, रट लीजिए, गलत नहीं करना है। आर्टिकल 110 अनुच्छेद 110 में धन विधेयक की परिभाषित किया गया है। किस आर्टिकल में? 110 में।
और हमारे यूट्यूब चैनल Anupam Sir को सब्सक्राइब कर लीजिए, उसमें सभी प्रकार के एग्जाम्स की जानकारियां और सब कुछ तैयारी आपको निःशुल्क कराई जाएगी। लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। भारतीय भाषाओं का केंद्रीय संस्थान central institute of Indian languages, भारतीय भाषाओं का केंद्रीय संस्थान central institute of Indian languages कहां पर स्थित है? तो ये मैसूर में। कहां पर है? मैसूर में है। कहां पर है ये? मैसूर, कर्नाटका में। जीवन की भौतिक गुणवत्ता सूचकांक पी क्यू एल आई, भौतिक गुणवत्ता सूचकांक पी क्यू एल आई किसके द्वारा डेवलप किया गया था, किसके द्वारा विकसित किया गया था? तो मॉरिस डी मॉरिस के द्वारा। किसके द्वारा? मॉरिस डी मॉरिस। और एक लास्ट क्वेश्चन है आज के लिए, बिब्लियोमेट्री क्या है? बिब्लियोमेट्री क्या है? तो ये सूचना प्रबंधन उपकरण है, सूचना प्रबंधन उपकरण है। तो आप हमारे telegram group Anupam sir GS group और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जुड़े रहें लगातार इसी तरह की ब्रह्मास्त्र सीरीज के लिए और अन्य जानकारियों के लिए। धन्यवाद।